हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम sanjeev kumar singhal है और आप लोग मुझे sks sir के नाम से जानते हैं। हम लोगों ने iit jee 2023 preparation को ध्यान में रखते हुए एक rank refiner series शुरू कर रखी है। उसका आज का पार्ट सेवन हम लोग आगे डिस्कस करेंगे। पार्ट सेवन में हम लोग क्या देखने वाले हैं, Parabola. हम लोग हर पार्ट में एक चैप्टर लेते हैं और उससे रिलेटेड कोई इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट के थ्रू क्वेश्चंस देखते हैं। तो आज की सीरीज में, आज के पार्ट में हम लोग Parabola का कॉन्सेप्ट सीखेंगे और वो भी Parabola में टेंजेंट की प्रॉपर्टी पर बेस्ड, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है और काफ़ी स्टूडेंट्स को प्रॉपर्टी से रिलेटेड क्वेश्चन का एक्सपोजर नहीं होता है। तो अगर आपको ये कॉन्सेप्ट आता है तो वेल एंड गुड, तो आप क्वेश्चन ट्राई करें, और अगर आपको कॉन्सेप्ट नहीं आता है तो कॉन्सेप्ट सीखे क्वेश्चंस के थ्रू। चलिए हम लोग देखते हैं। तो Parabola में ये एक क्वेश्चन पैसेज दिया हुआ है, if a parabola touches the axis at four comma zero and zero comma three, then find the equation of the directrix. Directrix की इक्वेशन निकालने को बोल रहे हैं। हम लोग कोई भी क्वेश्चन आता है Parabola पर, प्रॉपर्टी पर बेस्ड, तो हम लोग एक स्टैंडर्ड Parabola लेकर ही प्रॉपर्टी को एक्सप्लोर करते हैं। सबसे पहले तो हम समझें कि इसमें ऐसा क्या यूज हो रहा है। इसमें क्या यूज हो रहा है, सबसे पहले हम लोग Parabola बनाते हैं। Parabola हम लोगों ने बनाया, इसमें यहाँ पे दो टेंजेंट दे रखी हैं, जो कि पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट भी दे रखा है फोर कॉमा जीरो। तो हम लोगों ने फोर कॉमा जीरो ये मान लिया, ये फोर कॉमा जीरो और ये पी पॉइंट, और ये मान लिया जीरो कॉमा थ्री। तो अब हम लोगों को मालूम है या नहीं मालूम है वो आपको पता चलेगा कि अगर हम पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट को मिलाएँ दोनों के और इसका मिड पॉइंट देखें, फॉर एग्जांपल इसका मिड पॉइंट मान लीजिए ये है two comma three by two, और दोनों टेंजेंट, अब ये फोर कॉमा जीरो मतलब एक्स एक्सिस पे टच कर रहा है, तो y is equal to zero इस टेंजेंट की इक्वेशन होगी, और इसकी इक्वेशन क्या होगी, x is equal to zero, क्योंकि ये टेंजेंट एक्स एक्सिस पर टच कर रही है और दूसरी टेंजेंट क्या है, वाई एक्सिस को टच कर रही है। तो ये x is equal to zero, y equal to zero, दोनों टेंजेंट्स क्या है, परपेंडिकुलर। तो सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट क्या हुआ, अगर हम देखें कि Parabola में दो टेंजेंट है तो उनका, और दोनों परपेंडिकुलर है तो उनका इंटरसेक्शन पॉइंट कहां पे लाई करता है, डायरेक्ट्रिक्स पर। तो इसका मतलब ये पॉइंट डायरेक्ट्रिक्स पर लाई करेगा। तो एक पॉइंट हमें मिल गया डायरेक्ट्रिक्स पे जीरो कॉमा जीरो।
अब दूसरा इंपॉर्टेंट जो कॉन्सेप्ट है जो इस पैसेज के थ्रू हम सिखाना चाह रहे हैं वो क्या है कि जो ये पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट को मिलाने वाली लाइन का मिड पॉइंट है और दोनों टेंजेंट का इंटरसेक्शन पॉइंट है, उन दोनों पॉइंट को मिलाने वाली जो लाइन होती है पैरेलल टू एक्सिस होती है। ये हमें ध्यान रखना है, पैरेलल टू एक्सिस होती है। वो आप प्रूव भी कर सकते हो। कैसे? अगर हम P पॉइंट को 81 स्क्वायर कॉमा 281 लें और इसको 82 स्क्वायर कॉमा 282 लें, क्या अगर हम पॉइंट P को 81 स्क्वायर कॉमा 281 लें और Q पॉइंट को जनरल अगर हम लोग डिस्कशन करें 82 स्क्वायर कॉमा 282 ले, और यहां पर अगर हम इस P और Q इसको हम लोग नाम दे दें R, तो R का कोऑर्डिनेट हम लोग को मालूम है, <clears throat> R के कोऑर्डिनेट होते हैं 81 T2 comma 81 plus T2। तो अगर हम इसका मिड पॉइंट देखें, मिड पॉइंट क्या हो जाएगा, 81 square plus 82 square by 2 comma 81 plus 82 होगा या नहीं बेटा बताएं? बिल्कुल यही होगा, क्योंकि अगर इन दोनों का सम करेंगे और डिवाइड बाई 2 करेंगे, मिड पॉइंट निकालने वाले हैं, तो यही होगा। और दोनों टेंजेंट का इंटरसेक्शन पॉइंट का वाई कोऑर्डिनेट आप ध्यान से देखो और ये देखो, तो इन दोनों पॉइंट को मिलाने वाली लाइन का जो स्लोप आ रहा है वो जीरो आ रहा है, और हम जानते हैं एक्सिस का स्लोप भी क्या है, जीरो। तो इसका मतलब ये निकला कि पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट को मिलाने वाली लाइन का मिड पॉइंट और उनके इंटरसेक्शन पॉइंट को मिलाते हैं तो वो लाइन हमेशा एक्सिस के पैरेलल होगी। ये सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। दो कॉन्सेप्ट हम लोग इस पैसेज के थ्रू सीखना चाह रहे हैं। एक तो दो टेंजेंट अगर परपेंडिकुलर हैं तो उनका इंटरसेक्शन पॉइंट डायरेक्ट्रिक्स पे लाई करता है, वो जनरली सभी स्टूडेंट जानते हैं, लेकिन ये वाला कॉन्सेप्ट बहुत कम स्टूडेंट्स जानते हैं, इसलिए ये <coughs> क्वेश्चन हम लोगों ने पिक किया। ठीक है, अब ध्यान रहेगा, बिल्कुल ध्यान रहना चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अब हम लोगों को मालूम पड़ गया एक्सिस का स्लोप। तो अब एक्सिस का स्लोप क्या हो जाएगा, स्लोप ऑफ एक्सिस क्या हो जाएगा, three by two minus zero two minus zero, three by four. तो स्लोप ऑफ डायरेक्ट्रिक्स क्या हो जाएगा, माइनस फोर बाई थ्री। तो इक्वेशन ऑफ डायरेक्ट्रिक्स क्या हो जाएगी, निकाली जा सकती है, y is equal to y minus zero, क्योंकि जीरो कॉमा जीरो से पास करेगा ही डायरेक्ट्रिक्स, और स्लोप कितना है minus four by three into x minus zero. तो ये हो जाएगा three y plus four x is equal to zero. तो ये हमारे पहले पार्ट का आंसर आ गया, मतलब थर्टीन क्वेश्चन नंबर का आंसर हमारा ये आ गया। अब अगला पार्ट देखते हैं। अगला पार्ट हम लोगों को क्या बोल रहा है, और भी चीजें सीखने को मिलेंगी इस पैसेज के थ्रू, हमारे बहुत सारे रिजल्ट्स सीखने को मिलेंगे। दो रिजल्ट हम आपको बता चुके हैं। अब <clears throat> इस पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट का अगर हम लोग देखें, डायरेक्ट्रिक्स पर फुट ऑफ परपेंडिकुलर निकालें, मान लीजिए इसका foot of perpendicular P dash है, तो क्या आपको मालूम है कि अब हमें फोकस कैसे निकाल सकते हैं? तो आप दो मिनट वीडियो को पॉज करें और सोचें, क्या कोई आपको रिजल्ट ऐसा मालूम है जिससे आप इस क्वेश्चन को प्रोसीड कर सकें? नहीं मालूम है तो आप दो मिनट के बाद वीडियो को ऑन करें और समझें। तो यहाँ पर अगर हम पी डैश निकालते हैं तो पी डैश की जो फुट ऑफ परपेंडिकुलर होता है उसकी टेंजेंट लाइन के अबाउट जो मिरर इमेज होती है ना, वो क्या होती है, फोकस। ये प्रूव भी किया जा सकता है, लेकिन अभी हम लोग को रिजल्ट पे फोकस करना है। <coughs> तो हम लोग अगर पी डैश निकाल लेते हैं और पी डैश की इस लाइन के अबाउट, जो कि इसकी इक्वेशन है y equal to zero, उसके अबाउट मिरर इमेज आसानी से निकाली जा सकती है, वो हमेशा क्या होगा, फोकस होगा। तो क्या समझ में आया? अब हम लोग पी डैश निकालेंगे। अब इस लाइन की इक्वेशन हम लोग को मालूम है, लाइन की इक्वेशन ये है, तो फुट ऑफ परपेंडिकुलर अगर हम लोग मान लेते हैं अल्फा कॉमा बीटा माना जा सकता है, तो हम लोग क्या लिखेंगे, इसकी इमेज क्या है, फुट ऑफ परपेंडिकुलर क्या है, alpha minus four upon x का कोफिशिएंट क्या है four, beta minus zero upon three is equal to minus, आप x और y जो कोऑर्डिनेट है फोर कॉमा जीरो इसमें रखेंगे, सबको मालूम है sixteen plus three into zero और x और y के कोफिशिएंट का स्क्वायर का सम जो कि कितना होगा ट्वेंटी फाइव। तो यहां से हमारा अल्फा और बीटा आ जाएगा, जो कि हमारा फुट ऑफ परपेंडिकुलर होगा P पॉइंट का डायरेक्ट्रिक्स पर। चलिए कैलकुलेशन अगर हम लोग देखें तो ये हो जाएगा minus sixteen upon twenty five, alpha minus four upon four, beta upon three. ठीक है, चलिए आगे अगर हम लोग देखें तो alpha minus four upon four लिखा था हमारे ख्याल से, beta minus zero upon three लिखा था और minus sixteen upon twenty five यही लिखा था हम लोगों ने। क्रॉस चेक कर लेते हैं तो alpha minus four upon four ठीक है, बीटा अपॉन थ्री। तो अल्फा की वैल्यू कितनी आ जाएगी, अल्फा माइनस फोर कितना हो जाएगा minus sixty four upon twenty five और बीटा कितना हो जाएगा minus forty eight upon twenty five. अब हम लोग फोर ऐड करेंगे तो four plus sixty four upon twenty five, तो twenty five into four hundred, hundred minus sixty, तो अल्फा हो जाएगा थर्टी सिक्स अपॉन ट्वेंटी फाइव और बीटा हो जाएगा minus forty eight upon twenty five. अगर हम पीछे वाले पेज <clears throat> स्लाइड पे जाते हैं तो अल्फा बीटा आ गया, तो इस पॉइंट की y equal to zero के अबाउट मिरर इमेज, मतलब x एक्सिस के अबाउट मिरर इमेज, तो x एक्सिस के अबाउट मिरर इमेज क्या होगी, हमें मालूम है x एक्सिस के about mirror image alpha comma beta, ये हमारा पॉइंट है thirty six upon twenty five comma minus forty eight by twenty five. तो इसकी मिरर इमेज क्या होगी, x एक्सिस के अबाउट x कोऑर्डिनेट तो वही रहेगा, y कोऑर्डिनेट जस्ट उल्टा हो जाएगा, मतलब माइनस का प्लस और प्लस का माइनस। तो इस तरह से हमारे ये फोकस के कोऑर्डिनेट आ गए। तो हमने सबसे पहले क्या सीखा, दोनों टेंजेंट का स्लोप का प्रोडक्ट अगर माइनस वन है तो उनका इंटरसेक्शन पॉइंट डायरेक्ट्रिक्स पे लाई करेगा, पहला कॉन्सेप्ट। दूसरा, दो टेंजेंट के पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट को मिलाने वाली लाइन का मिड पॉइंट और दोनों टेंजेंट के इंटरसेक्शन पॉइंट को मिलाने वाली लाइन हमेशा एक्सिस के पैरेलल, तो एक्सिस का स्लोप आ गया मतलब डायरेक्ट्रिक्स का भी स्लोप आ गया और पॉइंट हमें मालूम था तो डायरेक्ट्रिक्स की इक्वेशन आ गई। फिर पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट का डायरेक्ट्रिक्स पर अगर हम फुट ऑफ परपेंडिकुलर निकालें और उस फुट ऑफ परपेंडिकुलर की उस टेंजेंट लाइन के अबाउट मिरर इमेज दें तो वो हमेशा फोकस होगी। तो इस तरीके से तीन पॉइंट्स हम लोगों ने सीखे। ये तीनों पॉइंट्स बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप इसको ध्यान रखें। और अगला जो हमारा पार्ट एट है वो भी इसी कॉन्सेप्ट पर हमने दिया हुआ है, क्योंकि ये बेहतरीन बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है जो स्टूडेंट्स को आइडिया नहीं है। तो अगले पार्ट में आपने ये सीख कर अगले पार्ट में आपको खुद प्रिपेयर करना है, खुद तैयार करना है, खुद उसका सॉल्यूशन निकालना है बिना वीडियो देखे हुए। तो इस तरीके से हमारा ये पार्ट सेवन कंप्लीट हुआ। पार्ट एट भी इसी कॉन्सेप्ट पर बेस्ड है, आप उसको करें, कंप्लीट करें, जिससे आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी और आपको ये कॉन्सेप्ट हमेशा ध्यान रहेगा। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात स्टूडेंट्स के लिए, unacademy का ऑफलाइन सेंटर indore में भी खुल चुका है और उसके दो दो सेंटर हैं। एक सेंटर अभय प्रसाल के सामने, आप अभय प्रसाल पे आप कहीं पर भी खड़े हो जाओ और पूछोगे कि कहाँ है unacademy का सेंटर, कोई भी बता देगा, ठीक है। और दूसरा सेंटर विजयनगर में, और विजयनगर की प्राइम लोकेशन पे है, बहुत पॉपुलर लोकेशन गुरु कृपा रेस्टोरेंट, आप लोगों ने सुना ही होगा। उसके ऊपर वाले फ्लोर पर unacademy का ऑफलाइन सेकंड सेंटर आ चुका है। तो आपकी कोई भी इंक्वायरी है तो आप वहां भी जा सकते हैं। जो भी आपका नियरेस्ट सेंटर है, विजयनगर वाला सेंटर या अभय प्रसाद वाला सेंटर, जहां भी आपको नियर लगे वहां पर आकर आप काउंसलिंग करें और बहुत सोच समझकर डिसीजन लें कि हमें आगे क्या करना है। Thank you.